नमस्कार दोस्तों महिंद्र जीत आज हम 36 गड़ के समान ज्यान के विशय में आपको संपुन जानकारी देने वाले हैं आज का मारा टॉपिक है 36 गड़ के पड़ोसी राच इस टॉपिक में आज हम संपुन विडियो लेकर आये हैं देखेगा अंतक बने रहिएगा और लास्ट में आपको होमवक के तौर पे आपको कुछ कोश्चन भी मिलेंगे जिस कोश्चन के आंसर आपको मुझे कमेंट्स के थूद देना है ठीक है यदि आप चैनल में पहली बार जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे वीडियो अच्छा लगे तो लाइक से जरूर करिएगा क्योंकि वन आप दा बैस चैनल है प्रयास इंट्रेस एक्जाम के लिए तो आप सभी जुड़िएगा चलिए 2023 प्रयास के इंट्रेस एक्जाम में कुशन आया था कुशन था 36 गड़ की सीमा का अधिकान भाग किस राजजी की सीमा से लगा हुआ है और इसके ऑप्षन थे आंद्रप्रदेश महाराष्ट ओरिशा और मध्यप्रदेश ये चार आपको ऑप्षन मिले थे यही हमारा आज का में टॉपिक है इसे और भी बहुत सारे कुशन बनेंगे तो मैं आपको स्टेप वाइस बताता हूँ कि आपको करना क्या है कैसे कुशन और बनेंगे इसको पुरा सौट आउट करेंगे हम और मैं आपको दावे के साथ बोल ला हूँ वीडियो के अन तक आप मानके आपसे बनना ही है 100% बनेगा आपसे ठीक है चलिए इससे पहले हम लोग बहुत कुछ जानते हैं 36 गड़ के बारे में जैसे आपने मेरा पिछला वीडियो भी देखा होगा जिसमें मैंने 36 गड़ के समान ग्यान में बहुत सारी चीज़े आपको बताया था और वल लाइनर कोशन था उसके बाद अब्जेक्टिव टाइबी कोशन आप सब के लिए था उसमें तो कुछ चीज़े मैंने आपको पहले ही बता दिया है कि जैसे बरतमान में अभी 36 गड़ में 33 जीला है और 5 संभाग है यह जानकारी मैंने आपको पहले दिया था और आप मुझे कमेंट करके बताएंगे कि 36 गड़ में सबसे बड़ा जीला कुंस है और सबसे छोटा जीला कुंस है यह जानकारी मैंने आपको पहले दे दिया है चलिए अभी हम पडोसी राज्यों को जानने से पहले हमें नक्सा समझने के लिए दिसाओं का ज्यान होना अवश्यक है यदि आप जानते हैं तो दिसा भी जानते होंगे और नहीं जानते हैं तो आप बिलकुल चिंता ना करें मैं आपको इस्टेप बाइस्टेप समझाओंगा आपको एक एक चीज समझाएगा कैसे नक्सा आपको ड्रॉइंग करना है और कैसे आपको आंसर्स देने है तो आपको कहीं होगा चलि समस्ते हम लोग सबसे पहले नक्सा के लिए तो 36 गड़ का नक्सा उठाईए आप और 36 गड़ के नक्से को आप क्या करिए एक आड़ी लाइन काटिए आड़ी लाइन जब आप काटेंगे तो आपको ऊपर जो मिलेगा वो उत्तर दिसा हो जाएगा और नीचे जो म ठीक है अच्छा अब हमारे पाथ दो चीज़ और बजगे पूर्व और पस्षिम तो वो कैसे करें तो देखिए फिर से 36 गड़ काम नक्सा लेते हैं और उसको एक खड़ी लाइन काटें बीचो बीच काटें तो आपको राइट साइड में मिल दाएगा पूर्व दिसा और लेप साइड में मिलेगा आपको पस्षिम दिसा क्लियर हो गया अब आप फाइनली देखेगा उत्तर दच्छिन पूर्व पस्षिम आपको मिल चुका है है ना अभी इसमें हम समझेंगे कि उत्तर और पूर्व की बीच कौन सा दिसा होगा तो देखेगा उत्तर और पूर् आपका कहलाएगा दक्षिन पूर्व दिशा फिर दक्षिन और पश्चिम का जो भाग है वो आपका दक्षिन पश्चिम कहलाएगा वहीं उत्तर और पश्चिम का जो मद्ध भाग है वो आपका कहलाएगा उत्तर पश्चिम दिशा तो एकदम क्लियर हो गया उत्तर दक्षिन पूर्व पश्चिम उत्तर पूर्व दक्षिन पूर्व और आपका दक्षिन पश्चिम और उत्तर पश्चिम ध्यां रखेगा जब नाम आप देंगे तो देखे जो उपर में उत्तर है और साइड में आपका पश्चिम है तो आपन आंसर जब ले रहे हैं तो उपर से ले र दक्षिन और पुर्व उसी प्रकार दक्षिन पस्चीम और फिर उपर से उत्तर पस्चीम इस प्रकार हमने इसको लिया है तो एक तो एकदम क्लियर हो गया होगा इतना आपका देखिए आप सभी कॉपी निकाल लेंगे और कॉपी में क्या करेंगे पूरा नोट डाउन करके रखेंगे कैसे हम आपको समझा रहे हैं क्योंकि एकजाम में आपके लिए कुष्चंस यहां से होने ही है चले आप छतिस गड़ का नक्सा यह दि आप देखते होंगे तो इसमें बहुत एक कुष्चंस आता है एक्जाम में कि छतिस गड़ राजी की आकृती किस के समान है तो इसका आंसर हो जाता है, 36 गड़ राज्य की आकृति, समुद्री घोड़ा के समान है. इसी में एक और question आपको पुछा जाएगा, कि 36 गड़ राज्य की सीमा, साट राज्यों की सीमा को छूती है. तो यह question बन सकता है आपको, कि कितनी राज्यों की सीमा छुती है 36 गड़ राज्य की सीमा को तो आपको वहां आंसर देना है साथ राज्ये तो यह साथ राज्ये है कौन-कौन से तो उत्तर प्रदेश आप जानते ही है इसको इसके बाद है आपका आंध्रप्रदेश फिर है ओडिसा पहले इसको उडिसा बोलते थे अभी यह ओडिसा हो गया है कुछ समय हुआ इसको नाम चेंज हुए इसके बाद आप देखेगा महाराष्ट फिर है जारखन इसके परशाथ तेलंगाना फिर है मद्रप्रदेश तो यह आपके जो साथ राज्य है उत्तरप्रदेश आंध्रप्रदेश ओडिसा महाराष्ट जारखन तिलंगाना और मध्रप्रदेश यह 36 गड़ के कौन-कौन से दिसा में है यही से कोश्चन होने वाल है ठीक है तो चलिए हम लोग समस्ते हैं सबसे पहले देखेंगे हम उत्तरप्रदेश तो उत्तरप्रदेश जो है वो 36 गड़ के उत्तर दिसा में है आप देख पारेंगे उपर के और नकसे में उत्तरप् इसकी तो यह 36 गड़ के दक्षिन दिशा में सबसे नीचे में देखेगा आप नीचे देखेए इसके बाद महाराष्ट तो महाराष्ट जो है वो है आपका 36 गड़ के पश्रिम दिशा में है 36 गड़ का पश्रिम दिशा देखेगा उसके बाद है आपका ओड़िशा ओड़िशा आप देखेगा 36 गड़ के पूर्व दिशा में है अगर इसको मैं सिरिज लूँ तो उत्तर में आपका उत्तर प्रदेश दक्षिन में है आंद्र प्रदेश पूर्व में है आपका ओड़ जो है वो 36 गड़ के उत्तर पूरुदिशा में इस्थित है देखे उत्तर पूरुदिशा में 36 गड़ के उत्तर पूरुदिशा में जारखन कोशन बन सकते हैं इसके बाद दक्षिन पश्चिम दिशा में तो दक्षिन पश्चिम दिशा में आप देखेगा तिलंगाना उत्तर पश्चिम दिशा में आपको देखने को मिलेगा मद्रप्रदेश ठीक है तेश सात राज्य है जो की 36 गड़ की सीमा को छूते हैं उत्तर प्रदेश, आंद्रप्रदेश, ओड़िसा, महाराश, ज्ञारखन, तेलंगाना, मद्रप्रदेश और कौन से दिशा में है यह याद रखने यहीं से questions होते हैं आप नक्सा देखकर बता सकते हैं और भी कुछ special fact में आपको बता देता हूं कि 36 गड़ की सीमा का अधिकांज भाग को छुने माला राज्य कौन सा है ऐसा भी question आपको कर सकते हैं तो देखे अधिकांज भाग को अर्था सरवाधिक भाग को कौ O'diysa राज्य है जो 36 गड़ के साथ सबसे लंबी सीमा बनाने वाला राज्य है सबसे ज़्यादा सीमा को छुर है यह O'diysa एक और QUESTION इसमा जसीं में बन सकता है कि 36 गड़ के साथ सबसे कम सीमा बनाने वाला राज्य कौन सा है देखे सबसे ज्यादा तो आप बता दिये अब सबसे कम पूछा एक्जाम में तब क्या करेंगे तो देखेगा आपको समा जारोगे थोड़ा सा छूर है आपका आंधर प्रदेश तो 36 गड़ का वह पडोसी राज जो सबसे कम सीमा बनाता है यदि ऐसा कुश्चन आया तो आपको आंसर लेना है आंधर प्रदेश वहीं 36 गड़ से लगा हुआ सबसे बड़ा राज छेत्रफल की दृष्टी से यदि आपको पूछता है देखेगा छेत्रफल की दृष्टी से पूछ रहे है सबसे बड़ा राज तो आपको आंसर लेना है मध्र प्रदेश ठीक है और यदि कुश्चन ऐसा हो जाए तो कि 36 अंतर राजिय सीमा वाला जीला कौन सा है अब देखेगे 36 गड़ में इदर आपको नकसे में 33 जीले दिख रहे हैं अब इसमें से सबसे कम अंतर राज जीय सीमा वाला जीला कौन सा है अर्थात जो दूसरे राज जी की सीमा को एकदम थोड़ा सा चूता है सबसे कम चूता है ऐसा जीला कौन सा है तो आप इसमें देख पा रहे होंगे कि धमतरी ये जीला है जो बहुत कम बहुत थोड़ा सा भाग को छूता है है ना तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका धमतरी चीक है और इसमें ऐसे भी कोश्चन हो सकते हैं आपके कि वही चतिसगर का सीमान जीला है तो देखें यदि आप नक से को देखेंगे तो उपर जब आप देखेंगे तो उत्तरतम जीला अगर आपको पुछाHHHH गड़ का उत्तर्तम जीला कौन सा है तिये हो जाएगा आपका बलराम पूर ठीक है नीचे आ जाते है पन तो दक्षिंतम जीला 36 गड़ का तो इसका अंसर हो जाएगा आपका सुकमा और यदि आपको ऐसा पूछा जाए कि सुदूर पूर्व जीला देखे कोश्चन आप समझ जीला कौन सा है तो आपको आंसर लेना है विजापूर ठीक है तो ऐसे भी कोश्चन आपके हो सकते हैं चले अब हमारा कोश्चन जो था उसमें हम देखते हैं हमारा कोश्चन था प्रयाज 2023 में पुछा गया था 36 गड़ की सीमा का अधिकांज भाग किस राज जी की सीमा से लगा हुआ है तो आप आराम से आप बता सकते हैं कि इसका आंसर होगा ओडी सा क्योंकि आपको पूरा डिपली नॉलेज हो चुका है नकसे का और कौन-कौन सा जो राज्य है वो छतिज़ड को छू रहा है कौन जादा चूता है कौन कम चूता है ये सभी नॉलेज आपको ह मैं अभी आपको स्क्रीन पर दिखा रहा हूं इन सभी कोश्चन का आंसर्स आप मुझे कमेंट्स करके बताएंगे कि क्या-क्या इसके आंसर्स हो सकते हैं इसके बाद जब हम इसके लिए MCQ कोश्चन करेंगे तो आप आराम से करेक्ट आंसर देंगे मेरेको पूरा विस्वास है है ना और इसी प्रकार यदि आप तैरी करेंगे तो आपका 100% सेलेक्शन होना तय है भगवान नहीं रोख सकता सेलेक्शन के लिए कि भगवान तो खुद ही चाहते हैं कि जो अनत कर रहे हैं उसको बहुत अच्छा रिजल मिले ठीक है प्रेंट्स तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर तब तक के लिए गुडबाइ थाइंक्यू सो मच फॉर्ट